नमस्कार दोस्तों, Nayan Ias के ऑनलाइन पोर्टल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम इतिहास की आधुनिक भारत की सीरीज चालू कर रहे हैं, जो किसी भी एग्जाम में, चाहे आप UPPSC दें, UPPSC दें, कोई भी एग्जाम दें, मॉडर्न इंडिया का एक बड़ा पोर्शन आता है और उसी को उसी को कैसे किया जाए जिससे कि हमें सफलता सुनिश्चित हो सके, इसी संदर्भ में हम ये वीडियो लेके आए हैं। और ये कोशिश की जाएगी कि आपकी सभी अवधारणा को, जो कॉन्सेप्ट है, स्पष्ट किया जाए, क्या इम्पोर्टेंट है, कैसे पढ़ा जाए, किस किस टॉपिक को महत्व दिया जाए, कैसे समझा जाए, ये सभी कुछ बताने की कोशिश की जाएगी। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। सबसे पहला मुद्दा जो मॉडर्न की शुरुआत होती है, ये माना जाता है 1707 से। आधुनिक भारत की शुरुआत अगर हम देखें तो 1707 में, अब आप पूछेंगे कि क्यों इसको किया जाए ऐसे, क्यों 1707 से, तो 1707 में औरंगजेब की मृत्यु होती है। ये सबसे बड़ा मुद्दा है, याद रखिएगा। 1707 में औरंगजेब की मृत्यु होती है। उस समय अगर हम बात करें तो मुगल नियंत्रण में अहमदनगर, बीजापुर, गोलकुंडा, मराठों का दक्षिण का काफ़ी क्षेत्र मुगलों के नियंत्रण में था। और यह भी है कि औरंगजेब साउथ में ही लड़ते लड़ते 1707 में उसकी मृत्यु हो जाती है। तो इस बड़े एरिया पे नियंत्रण करने के लिए योग्य उत्तराधिकारी का होना काफ़ी ज़रूरी था। लेकिन हम देखते क्या है कि मुगल काल में जो योग्य अधिकारी, जो मुगलों के, औरंगजेब के जो उत्तराधिकारी थे, उनके अंदर वो क्षमता नहीं थी जो वो पूरे एरिया पे नियंत्रण कर सकें या शासन प्रणाली को आगे बढ़ाया जा सके। तो यहीं से एक परिवर्तन होने लगता है और इसी परिवर्तन से धीरे-धीरे एक नए, कह सकते हैं कि नए शासन की शुरुआत की होने का एक समय आता है, जो आगे चल के ईस्ट इंडिया कंपनी उसको आगे बढ़ाती है। दोस्तों, तो याद रखिएगा 1707 में औरंगजेब के मरने के बाद एक प्रकार का यहाँ राजनीतिक शून्यता व्याप्त हो जाती है, पॉलिटिकल वैक्यूम हो जाता है। अब इस पॉलिटिकल वैक्यूम को क्यों होता है? क्योंकि उसके उत्तराधिकारी योग्य नहीं थे। ये तो हो गया एक आपकी कॉन्सेप्ट, एक हो गया अवधारणा। लेकिन अब आप पूछेंगे कि उत्तराधिकारियों में कई बार प्री में ये पूछा जाता है कि क्रम पूछा जाता है। तो सबसे पहले याद रखिएगा, औरंगजेब के मरने के बाद जो सबसे पहला बना शासक वो बना बहादुर शाह प्रथम। शाह आलम प्रथम इसका निकनेम था, बहादुर शाह प्रथम के नाम से बना और 1707 से लेकर 1712 तक रहा। ये कहा जाता है कि स्टेटमेंट है सिडनी ओवेन का, कहा जाता है कि यह अंतिम मुगल बादशाह था जिसके बारे में कुछ अच्छे शब्द कहे जा सकते हैं। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक तरीके से जब ये, जब इस प्रकार का सेंटर कमज़ोर होता है तो जाहिर सी बात है गुटबाजी चालू होती है, कई गुट आते हैं, यहाँ पर भी मुगल काल में भी दिखाई देने लगता है। तो सबसे पहले याद रखिएगा बहादुर शाह प्रथम 1707 से 1712 तक रहा। उसके बाद बना जहादार शाह जो 1712 से लेके 13 तक रहा। जहादार शाह काल में कहा जाता है कि जुल्फिकार खां ईरानी दल का नेता था, उसका महत्व बढ़ गया, एक तरीके से इनका नाम मात्र का किंग मेकर बन गया ये जो जितने गुट थे। और जहादार शाह एक साल रहा। उसके बाद बनता है फर्रुखसियर। फर्रुखसियर 1713 से लेकर 1719 तक रहा।
फर्रुखसियर के बाद रफ़ीउद्दौला, रफ़ीउद्दरजात सोलह सौ सत्रह सॉरी सत्रह सौ उन्नीस में बनते हैं, जो नाममात्र के शासक रहे। उसके बाद बनता है मोहम्मद शाह रंगीला। मोहम्मद शाह रंगीला के काल में ही कई क्षेत्रीय शक्तियां अपने को नाममात्र की अधीनता मानते हुए स्वतंत्र करने लगती हैं, चाहे हैदराबाद में चिनकिलिच खां हो, अवध में सादत खां हो, बंगाल में मुर्शिद कुली खां हो, ये सभी अपने को धीरे धीरे सेंटर से स्वतंत्र करना चालू कर देते हैं। और इसके बाद बनता है अहमद शाह, जो 1748 से सत्रह सौ चौवन तक रहता है। उसके बाद आलमगीर द्वितीय बनता है, सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ उनसठ तक रहता है। उसके बाद शाह आलम सेकंड बनता है, जो सत्रह सौ उनसठ से लेकर अठारह सौ छः तक रहता है। इसके बाद अकबर द्वितीय बनता है, जो अठारह सौ छः से सैंतीस तक रहता है। जो याद रखिएगा, जो यही अकबर द्वितीय है जो राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि देता है। उसके बाद बहादुर शाह जफर, जो अंतिम मुगल बादशाह माना जाता है। तो सबसे पहले जो हमें प्रीलिम्स के हिसाब से हमें बताना था कि क्रम कभी-कभी पूछा जाता है, ये तो हो गया आपका मुगल बादशाहों का क्रम। लेकिन दूसरा अगर हम बात करें, दूसरा मुद्दे की बात करें, तो इस काल में यहाँ कहा जाता है कि जब पॉलिटिकल शून्यता होगी तो हमने पहला पॉइंट बताया कि मुगल उत्तराधिकारी योग्य नहीं थे। मुगल उत्तराधिकारी अधिकारी योग्य नहीं थे, पहला पॉइंट। अगर हम दूसरी मुद्दे की बात करें तो इसी काल में क्या होगा, क्षेत्रीय शक्तियां, क्षेत्रीय शक्तियां अपने को क्या करेंगी, क्षेत्रीय शक्तियां अपने को स्वतंत्र करने की कोशिश करेंगी। जैसे अवध है, अवध में कहा जाता है कि सादत खां रहा, बंगाल में मुर्शिद कुली खां, जैसे हम कहते हैं कि आपका हैदराबाद में चिनकिलिच खां उर्फ निजामुल मुल्क, ये लोग क्या करने लगे, नाम मात्र की अधीनता मानते हुए एक तरीके फ्री शासन की शुरुआत कर दिए। तो ये दूसरा पॉइंट याद रहा। जब ये क्षेत्रीय शक्तियां अपने को स्वतंत्र मानने लगी तो इसी दौरान याद रखिएगा विदेशी कंपनियों, विदेशी कंपनियों के बीच भी संघर्ष की स्थिति बनेगी। विदेशी कंपनियों के बीच भी एक तरीके से संघर्ष की स्थिति बनेगी। अगर हम बात करें तो क्या होगा कि जब विदेशी कंपनियों के बीच संघर्ष की स्थिति बनेगी तो इसका एक उदाहरण होता है, होता क्या है, एक युद्ध होता है कर्नाटक युद्ध जिसको कहा जाता है, कर्नाटक युद्ध। ये किसके बीच होता है, तो ईस्ट इंडिया कंपनी और फ्रेंच कंपनी के बीच यह युद्ध होता है, कर्नाटक का युद्ध। तो विदेशी कंपनियों के आपस में भी संघर्ष की स्थिति बनती है। इसके बाद अगर हम देखें, दूसरा मुद्दा अगर हम देखें तो विदेशी कंपनी और क्षेत्रीय शक्तियों के बीच भी अगर हम बात करें, विदेशी कंपनी और क्षेत्रीय शक्तियों के बीच भी के बीच भी संघर्ष की स्थिति बनती है।
जाहिर सी बात है, एक अगर कॉमन उदाहरण के लिए हम समझे कि जब केंद्र कमजोर होगा तो जाहिर सी बात है हर व्यक्ति उस केंद्र को भरने की कोशिश करेगा। तो यहाँ मुगल उत्तराधिकारी कमजोर हुए तो क्षेत्रीय शक्तियाँ भी अपनी वर्चस्व दिखाने की कोशिश करेंगी, विदेशी कंपनियाँ भी दिखाने की कोशिश करेंगी और जो जीतेगा उसी से शासन प्रणाली की शुरुआत होगी, एक नए शासन की शुरुआत होगी। तो याद रखिएगा, विदेशी कंपनियों के बीच संघर्ष को कहते हैं कर्नाटक युद्ध, जो हम पढ़ेंगे। हम एक जनरल कॉन्सेप्ट बता रहे हैं कि कैसे हम मॉडर्न को शुरुआत करें। कर्नाटक युद्ध में फ्रेंच हार जाते हैं और यह स्पष्ट हो जाता है कि भारत पे फ्रांसीसी राज्य नहीं करेंगे। एक निर्णायक युद्ध होता है जो हम आपको बताएंगे, 1760 में बांडीवास का युद्ध होता है तृतीय कर्नाटक युद्ध के दौरान, और यह स्पष्ट हो जाता है कि ये भारत पे राज्य नहीं करेंगे। अब दूसरा मुद्दा आता है कि विदेशी कंपनियां और क्षेत्रीय शक्तियों के बीच भी संघर्ष की स्थिति बनती है। वो जो संघर्ष बनता है जिसको हम समझेंगे तो क्या होता है, सबसे पहले अगर हम देखें बंगाल में ये बनता है, बंगाल में होता है प्लासी और बक्सर का युद्ध, प्लासी और बक्सर का युद्ध। इसमें बक्सर का युद्ध निर्णायक युद्ध होता है और कहा जाता है कि बंगाल का नवाब हार जाता है और यहीं से एक संधि होती है जो बताएंगे इलाहाबाद की संधि, और इस संधि के थ्रू मुगल बादशाह अपना पावर ट्रांसफ़र कर देता है ईस्ट इंडिया कंपनी को। क्लियर? तो एक तो क्षेत्रीय शक्ति, इनके बीच संघर्ष हुआ। दूसरा हम देखेंगे अंग्रेज मराठा युद्ध, अंग्रेज मराठा युद्ध, जिसमें अंग्रेज और मराठों के बीच, अंग्रेज और मराठों के बीच स्थिति होती है। अंग्रेज मराठा युद्ध क्या होता है कि एंग्लो मराठा युद्ध, जिसमें कहा जाता है ये तीन होते हैं, प्रथम, द्वितीय और तृतीय, और कहा जाता है कि फाइनली मराठे भी हार जाते हैं और यह स्पष्ट हो जाता है कि मराठे भी यहाँ पे राज नहीं करेंगे। कहा जाता था कि सबसे प्रबल दावेदार जो थे वो मराठे थे, लेकिन मराठे भी हार गए। तीन होता है, प्रथम एंग्लो मराठा वार जो 1775 से 1782 तक चलता है, दूसरा 1803 से 6 के बीच में होता है, तीसरा 1817-18 के दौरान होता है और मराठा संघ समाप्त हो जाता है। और ये कहा जाता है, और जो मराठा पेशवा होता है उसको क्या करते हैं कि मराठा पेशवा को कानपुर के बिठूर के पास पेंशन दे दी जाती है और इस तरीके से मराठे भी, यह स्पष्ट हो जाता है कि मराठे भारत पे राज नहीं करेंगे। अब आता है अंग्रेज मैसूर युद्ध, देखते हैं अंग्रेज मैसूर युद्ध पढ़ेंगे। अंग्रेज मैसूर युद्ध में भी मैसूर हैदर अली और टीपू सुल्तान हार जाते हैं और ये स्पष्ट हो जाता है कि ये भी रीजनल पावर एक तरीके से अंग्रेजों की अधीनता में आ जाता है, बंगाल भी आ जाता है, मराठे भी आ जाते हैं और इस तरीके से ये धीरे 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 ईस्ट इंडिया कंपनी एक तरीके से अठारहवीं शताब्दी में नियंत्रण स्थापित कर लेती है और शासन प्रणाली की शुरुआत करती है। तो हम मॉडर्न को दो भागों में देखेंगे। सबसे पहले हमें देखेंगे कि क्षेत्रीय शक्तियाँ बाहर कैसे होती हैं और उसके बाद अंग्रेजों ने किस प्रशासनिक व्यवस्था के थ्रू इसको आगे बढ़ाया, तो और क्या क्या नीतियाँ अपनाई और इस तरीके से मॉडर्न की शुरुआत करते हैं। तो अगर हम बात करें एटीन सेंचुरी में हमें क्या क्या पढ़ना है, अब दूसरे तरीके से अगर हम देखें तो सबसे पहले हम अगर देखें तो हमें पढ़ना क्या क्या है, टॉपिक हमारे क्या क्या होंगे। पहला टॉपिक होगा हमारा, हमने मुगल उत्तराधिकारियों का क्रम बताया, क्या क्या काम किए। एक एक हम देखेंगे मुगल उत्तराधिकारियों के बारे में देखेंगे, जो हमने क्रम अभी इस वीडियो में बताया भी क्या है। दूसरा हमारा होगा कर्नाटक युद्ध। कर्नाटक युद्ध को पढ़ेंगे जो तीन हुआ, एक जनरल फ्रेम हम आपको बता दें, प्रथम, द्वितीय और तृतीय, इन तीनों को पढ़ेंगे। और फाइनली तृतीय युद्ध में एक निर्णायक युद्ध होता है बांडीवास का, और जिससे स्पष्ट हो जाता है कि फ्रांस भारत पे राज्य नहीं करेगा और फ्रांसीसी लगभग हार जाते हैं। अब वो केवल व्यापार करने के स्थिति में रहते हैं, पॉलिटिकल महत्वाकांक्षा लगभग लगभग इनकी समाप्त हो जाती है। दूसरा अगर हम बात करें तो आता है अंग्रेज मराठे युद्ध पढ़ेंगे, इसमें मराठों को देखेंगे, पूरे के पूरे तीनों अंग्रेज मराठा युद्ध पढ़ेंगे, जो एटीन सेंचुरी प्रथम का टॉपिक होगा। इसके बाद हमारा टॉपिक होगा अंग्रेज मैसूर युद्ध, इसको देखेंगे, ये टॉपिक होगा। बंगाल में देखेंगे प्लासी और बक्सर, ये एक हो गया। हम रीजनल पावर को देखें, रीजनल पावर कैसे बाहर होती है। उसके बाद जो सेकेंड पोर्शन होगा एटीन सेंचुरी में हमारे टॉपिक, वो होगा दोस्तों सत्रह सौ पैंसठ के बाद द्वैध शासन, इसको देखेंगे हम, जो सत्रह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ बहत्तर के बीच में हुआ। ड्वेल सिस्टम क्या है, क्लाइव चालू किया क्या है, कैसे हुआ, इसको समझेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे वारेन हेस्टिंग्स को, इसके काल में क्या क्या हुआ, इस सम, को समझेंगे। फिर हम पढ़ेंगे कॉर्नवालिस को, और फिर देखेंगे क्रम में एक आत, आते हैं, लेकिन जो मेजर इस काल के गवर्नर है वेलेजली को, जो सहायक संधि के लिए जाना जाता है, इसको देखेंगे वेलेजली को, जो एक तरीके से सहायक संधि के लिए जाना जाता है। वेलेजली ने क्या किया, कैसे किया सहायक संधि, इनको पढ़ के हम देखेंगे एटीन सेंचुरी तक एक तरीके से पावर हमारा इस्टेब्लिश हो जाता है। तो एक तो हो गया पॉलिटिकल इतिहास जो हम एटीन सेंचुरी में देखेंगे। इसके बाद हम एक दूसरा पोर्शन होगा आर्थिक इतिहास में, इसी काल हम देखेंगे इस काल में एक तो अंग्रेजों के व्यापार में बदलाव क्या हुआ, व्यापार में बदलाव मतलब सत्रह सौ पैंसठ के पहले कैसे व्यापार करते थे, पावर में आने के बाद व्यापार में क्या बदलाव हुआ, इसको देखेंगे। आर्थिक इतिहास में इनका भू बंदोबस्त देखेंगे हम, भू बंदोबस्त देखेंगे। भू बंदोबस्त में तीन होगा, जमींदारी, रैयतवाड़ी एंड महलवाड़ी। इन तीनों को देखेंगे और समझेंगे कि कैसे कैसे क्या हुआ, ये आर्थिक इतिहास होगा। इतने के बाद हमारा एटीन सेंचुरी का पूरा का पूरा मुद्दा हमें समझ में आएगा। एटीन सेंचुरी में क्या क्या हुआ, एटीन सेंचुरी में कैसे कंपनी इस्टेब्लिश हुई, वो क्या मुद्दे आए थे जिससे कंपनी को भारत में स्थापित होने का मौका मिला, इन सभी पहलुओं को हम समझने की कोशिश करेंगे, क्या रहा कैसे रहा, इसको जानेंगे। एक बार फिर से मैं इस वीडियो को कर दूं कि इस वीडियो में हमने बताया कि एटीन सेंचुरी में मॉडर्न की शुरुआत कैसे करते हैं। तो मैंने बताया कि औरंगजेब के मरने के बाद उत्तराधिकारी योग्य नहीं रहे, एक राजनीतिक शून्यता व्याप्त हो गई। जब राजनीतिक शून्यता व्याप्त हो गई दोस्तों, तो जाहिर सी बात है उसको भरने की कोशिश सभी लोग करेंगे, क्षेत्रीय शक्तियां भी करने लगी। तो क्वेश्चन जो प्री में बनता है यहाँ कि क्षेत्रीय शक्तियों में कभी कभी मिलाने के लिए आ जाता है कि अवध दे दिया सादत खां, बंगाल दे दिया मुर्शिद कुली खां, उसके बाद आपका मरा क्या कहते हैं हैदराबाद को पूछ दिया, कर्नाटक का अनुरुद्दीन इसको पूछ दिया। तो इस, इस तरीके से हम देखेंगे कि कैसे इस्टेब्लिश हुआ, ये प्री का होगा। उसके बाद हम समझेंगे मुगल उत्तराधिकारियों का क्रम देखेंगे, उनके कार्य देखेंगे। इसके अलावा हम कर्नाटक युद्ध को समझेंगे और अंग्रेज प्लासी और बक्सर को समझेंगे। उसके बाद हम मराठों और मैसूर के मामले को देखेंगे और उसके बाद जो गवर्नर हुए उनको, फिर आर्थिक इतिहास। ये पूरा सिलेबस होगा हमारा मॉडर्न का और हम इस वीडियो में इसको बताने की कोशिश करेंगे। यकीन मानिए अगर आप इसको कर लेते हैं तो इस टॉपिक का कोई भी क्वेश्चन आएगा ईजिली आप उसको हैंडल कर सकते हैं। कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा, मेंस के लिए भी आप तैयार होंगे और प्रीलिम्स में भी क्या-क्या फैक्ट पूछ सक-, पूछा जा सकता है इसको भी बताया जाएगा। तो इसलिए आप Nayan Ias के इस पोर्टल पे आप आराम से एक-एक टॉपिक को समझने की कोशिश करिएगा, एक-एक टॉपिक को देखिएगा और इसको देखने की कोशिश करिएगा। धन्यवाद।